नमस्कार, आप सभी का स्वागत है नागौर जिले के तेजी से बढ़ते विश्वसनीय न्यूज पोर्टल news 21 Rajasthan में। मैं आपके साथ हूं सद्दाम हुसैन सिद्दीकी और पेश है आज की नागौर हेडलाइंस।
Audio Jungle.
नागौर हेडलाइंस के अंतर्गत हम नागौर जिले की तमाम 11 तहसीलों का रुख करेंगे। आज की हेडलाइंस इस प्रकार हैं। परबतसर के भकरी गांव से एक कोरोना संदिग्ध युवती को किया गया अजमेर रेफर। 23 मार्च को लौटी थी हैदराबाद से। 21 साल की युवती को खांसी बुखार के लक्षण देखकर सीएचसी परबतसर ने किया रेफर। अजमेर के कलेक्टर विश्वमोहन शर्मा द्वारा जिले में कोविड-19 के बढ़ते प्रकोप के चलते जिले की सीमाओं को किया सील। धारा 144 के तहत प्रदत्त शक्तियों का उपयोग किया। जयपुर के रामगंज में कल नए 10 पॉजिटिव के साथ राजस्थान में अब तक 79 कोरोना पॉजिटिव केस मिले हैं। कल की तुलना में 20 केस की बढ़ोतरी। पूरे भारत भर में अब तक 1251 केस की हुई पुष्टि। सेंसड़ा गांव के चिकित्सा कर्मी दयाराम की कोरोना रिपोर्ट आई नेगेटिव। भीलवाड़ा के सीएमएचओ की सूचना पर संदिग्ध मानकर भेजा गया था जेएलएन अस्पताल नागौर। परबतसर के विद्या क्षेत्र में मूल्य से अधिक मूल्य लेने की आ रही है शिकायतें। सोशल मीडिया के जरिए नागरिक कर रहे हैं शिकायतें। प्रशासन को देना चाहिए ध्यान। News 21 Rajasthan भी करेगा पूरी पड़ताल। राजस्थान के उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने ग्राम पंचायतों को लेकर की बड़ी घोषणा। मास्क, सैनिटाइजर और ग्लव्स उपलब्ध करवाएगी पंचायती राज संस्थाएं। 11,000 ग्राम पंचायतों को 50,000 रुपए की दी स्वीकृति। नागौर पुलिस अधीक्षक डॉक्टर विकास पाठक ने प्रेस नोट जारी कर नागौर शहर एवं आसपास क्षेत्रों में होम डिलीवरी कर सकने वाली दुकानों की सूची जारी, जिन पर कॉल कर घर बैठे मंगवा सकते हैं सामान। लॉकडाउन के चलते पूरे जिले भर में सड़कें पड़ी है सुनी। जिले वासियों का धन्यवाद। इसी तरह बरतते रहें सावधानी। अब तक जिले में कोई कोरोना पॉजिटिव केस नहीं आया सामने। तो ये थी आज की नागौर की हेडलाइंस। इस तरह की तमाम खबरों के लिए आप हमारे चैनल news 21 Rajasthan से जरूर जुड़िए।
Audio Jungle.
अगर आप ये न्यूज फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए। अगर आप ये न्यूज यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को Subscribe कीजिए।
Audio Jungle.
आप हमें फॉलो कर सकते हैं टि्वटर, इंस्टाग्राम और पब्लिक एप पर भी, और डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक का उपयोग करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं। News 21 Rajasthan नागौर जिले की सबसे बड़ी रिपोर्टिंग टीम बनाने जा रहा है।
Audio Jungle.
अगर आप में भी पत्रकारिता का हुनर है, आप पत्रकारिता का शौक रखते हैं या रिपोर्टिंग आपका पेशा है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं।
Audio Jungle.
जुड़ने के लिए हमारे जीमेल एड्रेस पर अपना रिज्यूम भेजें, आपको हमारी टीम की ओर से रिप्लाई किया जाएगा। इसी प्रकार नागौर जिले से जुड़ी तमाम खबरों के लिए हमसे जुड़े रहिए।
Audio Jungle.
अगले अंक में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।